आज बुलाए गए नारायनपूर बंद में भीड आक्रोशित हो गई इस दोरान कुछ लोगों ने चर्च में तोड़ फोड की कोशिश की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने लाठी चार्च कर दिया जिसके बाद गुस्साई भीड ने पुलिस पर ही हमला कर दिया जिसमें नारायनपूर के एसपी सदानन्द कुमार खायल हो गए है जिले के एक संदाई के द्वारा आज यहां पे परदर्शन के लिए परदर्शन की ओजना बनाई गए थी उसके बाद उस संदाई के को सदस से उग्र होकर अस्थानी चर्च को नश्ट करने की दिसामें बढ़े थे लेकिन तभी पुलिस परसासन और जिला परसासन की वहां पे उतके अधिकारी की उपस्तिती में उन लोगों को समझाया गया लेकिन समझाने के बाब जूद भीर उग्र हो गई थी और फिर भी परसासन ने संयम से काम लिया और इस पूरे घटना करम के दौरान जिले के एसपी साहब को सर में चोट आई है परसासन की तरफ से पूरी संयम दिखाई गई है और अभी भी हम लोगों को समझा बुजा कर उनके घर वापस भेजने के लिए कोसिस कर रहे है अंदुलन की पहले से सूचना थी के लिए उनके तरफ से एक सभा करने की सूचना दी गई थी आज सभा करने से पहले मेरे और स्पी साहब के द्वारा उस समाज के जो लीडर्स हैं उनको कलक्टर चैंबर में बुला करके उनको समझाईज दी गई थी कि यह सभा सांतिपूर्ण होनी चाहिए और व्यक्तिकत रूप से उनसे बात की गई थी लेकिन फिर भी यह घटना उसके बाद हुई है दरसल नारायनपूर में पिछले कई दिनों से धर्मांतरन को लेकर दो समुदाय के भी यह विवाद चल रहा है जिले में काफी तनापूर्ण माहौल बना हुआ है